पिछला लेक्चर में 12 नंबर तक हमने सीखा है, अब हम 13 नंबर से आगे बढ़ते हैं। इसमें लिखा है आगे और पीछे का आर्मोल से आर्मोल माप का मार्क करें, शोल्डर सिलाई से इसका मार्क करना है। अब यहाँ पर लिखा है आर्मोल में परफेक्ट फिटिंग के लिए यह माप लेना जरूरी है। ड्राफ्टिंग में समझते हैं। यहाँ पर 13 नंबर में लिखा है आगे और पीछे का आर्मोल टू आर्मोल, जैसे ये पीछे का है और यहाँ पर ये आगे का है। माप लेने का वीडियो में इसको हमने बारीकी से समझाया है। शोल्डर की सिलाई से इसको मार्क करना होता है। अब मेजरमेंट चार्ट में समझते हैं। इसमें 13 नंबर में है फ्रंट आर्मोल टू आर्मोल। अब जो साढ़े चार है वो साढ़े चार इसका लेंथ है। जैसे इसमें समझाया कि शोल्डर सिलाई से इसका लंबाई का मार्क करना है। जैसे हम यहाँ पर कपड़े पे मार्क करेंगे साढ़े चार इंच पे, फिर यहीं से एक सीधा लाइन मार्क करना है। अब आगे समझते हैं चौदह नंबर। इसमें लिखा है बैक शोल्डर का मार्जिन मार्क का सीधा मार्क से अंदर की तरफ डेढ़ इंच का मार्क करें। ड्राफ्टिंग में देखें चौदह नंबर, यहाँ पर शोल्डर कटिंग का यह सीधा मार्क है, वहीं से डेढ़ इंच का अंदर की तरफ एक मार्क करना है। तो हमें भी यहाँ पर एक मार्क कर देना है। यहाँ पर ये जो डेढ़ इंच वाला मार्क है ये हर किसी के लिए है, चाहे आप ड्रेस बना रहे, ब्लाउज बना रहे, वेस्टर्न बना रहे। कई माप ऐसा भी आएगा जिसका शोल्डर कम हो, किसी का शोल्डर ज़्यादा हो, तो ये अंदर बाहर करते रहना होता है। लेकिन ये हम प्रैक्टिकल समझते रहेंगे। फिलहाल ये जो नाप है ये एक एवरेज नाप है, तो इसको ही पहले हमें पूरा समझना है। अब आगे का पॉइंट समझते हैं। तो लिखा है अब शोल्डर का मार्जिन मार्क की लाइन का सिलाई मार्क और आगे का आर्मोल टू आर्मोल मार्क और डेढ़ इंच मार्क को मिलाते हुए आर्म कर्व स्केल से मार्क करें। तो जो तेरह नंबर में हमने समझा कि आगे और पीछे का आर्मोल से आर्मोल का मार्क करें, वो अब हमें यहाँ पर करना है। तो देखिए तेरह नंबर में साढ़े चार इंच पे बारह पॉइंट पचहत्तर यानी पौने तेरह इंच आगे का आर्मोल का नाप है, तो उसका यहाँ पर आपको एक टिक मार्क कर लेना है। पौने तेरह उसका आधा होगा, ये जो बारह पॉइंट पचहत्तर है उसका आधा करेंगे तो six point two five one point इसका नाप आएगा। ये एक टिक मार्क हमें यहाँ पे कर देना है। ये आगे का आर्मोल के लिए नाप बना, ये एक सिलाई मार्क बनता है। अब बैक आर्मोल टू आर्मोल का नाप है साढ़े चार इंच की लंबाई पर फोर्टीन पॉइंट सेवेंटी फाइव इंच यानी पौने पंद्रह इंच। मेजर टेप में इसको देखें तो ये चौदह पॉइंट पचहत्तर नाप है, उसका आधा करेंगे तो seven point two five one point यहाँ पर आपको एक मार्क कर देना है। अब ये जो नाप बनता है वो सिलाई मार्क बनता है, तो कटिंग मार्क हमें अलग से बनाना पड़ता है। ड्राफ्टिंग में भी इसको समझते हैं। आगे का आर्मोल टू आर्मोल यहाँ पे six point two five one point ये सिलाई मार्क बनता है। कटिंग करने वाला मार्क उसके बाद अलग से करना पड़ता है। अब पीछे का आर्मोल टू आर्मोल यहाँ पर है seven point two five one point, ये एक सिलाई मार्क बना और कटिंग करने के लिए हमें अलग से मार्क करना होता है। ठीक उसी तरह यहाँ पर ये सिलाई मार्क बना है।
तो कटिंग करने के लिए 0.25 एंड 1 पॉइंट ये जो मार्क कर रहे हैं आगे के लिए, उसको फिलहाल आपको ध्यान रखना है। अब हम थियरी में समझते हैं। तो लिखा है अब शोल्डर का मार्जिन मार्क की लाइन का सिलाई मार्क, यानी ये सिलाई मार्क और आगे का आर्मल टू आर्मल मार्क, आगे का आर्मल टू आर्मल ये कटिंग करने वाला मार्क और डेढ़ इंच मार्क को मिलाते हुए, ये डेढ़ इंच मार्क को मिलाते हुए, यानी ये 1, 2 और 3, ये तीनों मार्क को मिलाते हुए आर्म कर्व स्केल से मार्क करें। तो ये जो आर्म कर्व स्केल का टूल से इसको यहाँ पर रखना है। अब ये 1, 2 और ये 3, ये तीनों मार्क को मिलाते हुए हमें मार्क करना है। तो देखिए यहाँ पर इस प्रकार से आपको गोलाई में मार्क करना है। अगर हम सीधी स्केल को यहाँ पर रखते हैं तो देखिए आपको साफ साफ नज़र में आएगा कि यहाँ पर एक गोलाई का शेप बना हुआ है। यहाँ पे सीधा शेप हमें नहीं रखना होता है, ये पॉइंट का आपको ध्यान रखना है। अब ड्राफ्टिंग में भी इसको समझते हैं। तो यहाँ पर भी ये जो स्केल है इसको भी इसी तरह से रखा गया है। 1, 2 और तीनों मार्क को मिलाते हुए ये आर्म कर्व स्केल की गोलाई से हमें शेप देना है। आगे का आर्मोल जो शेप होता है वो हमेशा गोलाई वाला होना ज़रूरी रहता है। जैसे हमें आदत होती है कि हम यहाँ पर पहले सीधा मार्क कर देते हैं, जैसे कपड़े में समझते हैं कि हम यहाँ पर पहले सीधा मार्क कर देते हैं, फिर आर्मोल की जो गोलाई है वो हम सिर्फ नीचे की तरफ लेते हैं, तो उसकी वजह से गोलाई सिर्फ नीचे बनती है लेकिन ऊपर की तरफ यहाँ पे गोलाई नहीं बनती है। इसके कारण यहाँ पर भी क्रीज आता है। तो ये क्रीज ना आए इसलिए यहाँ पर हमें आर्म कर्व स्केल की गोलाई वाला शेप देना होता है। ये शेप बनाने के लिए शोल्डर की सिलाई और आगे का आर्म टू आर्म का मेजर और यहाँ पे डेढ़ इंच का जो मार्क किया है वो तीनों मार्क को पहले फॉलो किया हुआ है। तो आपको भी ये पॉइंट को समझना है। अब आगे का पॉइंट समझते हैं। डेढ़ इंच मार्क को मिलाते हुए आर्म कर्व स्केल से मार्क करें और साथ में कॉर्नर से 1 से 1.25 इंच का अंतर का मार्क करें। अब ये मार्क को यहाँ पर देखें तो ये जो कॉर्नर बना है 1 से 1.25 इंच का अंतर, यानी ये जो कोना बनता है वहाँ से मिनिमम 1 इंच तो होना ही चाहिए, 1 इंच से अंदर नहीं जाना है और 1.25 यानी सवा इंच से ज़्यादा नहीं जाना है। तो इसलिए यहाँ पर एक लिमिट दिया है कि 1 से 1.25 इंच का अंतर का मार्क करें। तो ये जो कॉर्नर बना है यहाँ पर, यही कॉर्नर से हमें 1 इंच का पहले मार्क कर देना है। यहाँ पर इस प्रकार से आपको एक मार्क कर देना है। अब आगे का पॉइंट समझते हैं। तो इसमें लिखा है अब अपर चेस्ट की सिलाई मार्क से डेढ़ इंच का मार्क तक जितना अंतर आया है उतना माप डेढ़ इंच का मार्क से ऊपर की तरफ आगे का आर्मल की लाइन पर मार्क करके एक इंच का अंतर वाला मार्क को मिलाते हुए आर्म कर्व स्केल से राउंड शेप का मार्क करें। ड्राफ्टिंग में समझते हैं तो इसमें बताया है अपर चेस्ट की सिलाई का मार्क से, यानी ये अपर चेस्ट की सिलाई का मार्क है, वहाँ से डेढ़ इंच का अंतर वाला मार्क, ये जो डेढ़ इंच का अंतर वाला मार्क है ये नाप जितना आया, जैसे यहाँ पर ढाई इंच नाप आया है तो उतना ही नाप ढाई इंच को आपको यहाँ पर एक टिक मार्क करना है। अब ये टिक मार्क होने के बाद फिर आर्म कर्व स्केल से ये तीनों पॉइंट को मिलाना है, ये टिक मार्क, ये सिलाई मार्क और ये एक इंच वाला मार्क, ये तीनों को मिला के आर्म कर्व स्केल की गोलाई वाला शेप से मार्क करना है। तो अब इसको यहाँ पे कपड़े में समझते हैं। ये अपर चेस्ट की सिलाई मार्क, वहाँ से डेढ़ इंच वाला जो नाप आया है ढाई इंच पूरा अंतर है। अब इतना ही अंतर को यहाँ पर ऊपर की तरफ एक टिक मार्क कर देना है। अब आर्म कर्व स्केल की गोलाई वाला शेप से आपको इसको सेट करना है। जैसे यहाँ पर मैं सेट कर रहा हूँ तो इस प्रकार से आपको स्केल को घुमाना है। जब ये तीनों नाप सेट हो जाए तब यहाँ पर आपको एक गोलाई का मार्क कर देना है। तो देखिए यहाँ पर ये जो गोलाई बना है एकदम परफेक्ट तरीके से गोलाई में हो जाएगा। आपके पास ये टूल्स है तो उसका ही उपयोग करना ज़रूरी है। हमें कई बार आदत होती है हाथ से ऐसे गोलाई देते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा अनुभव हमारे पास होता है तभी इस प्रकार की गोलाई बनानी चाहिए। लेकिन आप सीख रहे हैं तो हमें हर किसी शेप के लिए उसके लिए जो टूल्स अवेलेबल हो वही टूल्स का उपयोग हमें करना ज़रूरी रहता है, ताकि एक ही बार में उसका मार्क परफेक्ट तरीके से आ जाए। तो इसलिए यहाँ पर हमने इस प्रकार का टूल्स का उपयोग करके यहाँ पे गोलाई दिया। अपने हाथों से इसको गोलाई का शेप नहीं किया है, क्योंकि हाथों से अगर गोलाई का शेप करते हैं तो कई बार गोलाई का शेप परफेक्ट नहीं भी आता है, तो फिर बार बार हमें सुधार करना पड़ता है, उसमें हमारा जो टाइम है वो भी ज़्यादा लगता है। उससे अच्छा बेहतर है कि आप इस प्रकार का टूल्स का उपयोग करें। अब आगे का पॉइंट समझते हैं। नंबर है चौदह बी। इसमें लिखा है आगे का आर्मोल का शेप बना है वह कटिंग मार्क है, यानी यहाँ पर आगे का आर्मोल का ये जो शेप हमने ये ड्रॉ किया है ये काटने वाला नाप है। अब फ्रंट आर्महोल राउंड चार्ट के अनुसार यह आर्मोल को मापना है और चेक करना है कि यह माप सही है या नहीं। तो उसके लिए यहाँ पर आपको फ्रंट आर्महोल राउंड चार्ट लेना है और इसमें समझना है ये जो गोलाई का नाप है वो कितना आना चाहिए। तो यहाँ पर नीचे लिखा है यह चार्ट जिस अपर चेस्ट राउंड का चौथा भाग किया हो वही माप से देखना है। अब मेजरमेंट चार्ट में इसको समझे। हमने 35 प्लस 0.50 इंच लूजिंग लगाया तो साढ़े पैंतीस उसका डिवाइड फोर किया है। यहाँ पर देखिए जो नाइन में एक पॉइंट कम, ये जो चौथा भाग किया है वो साढ़े पैंतीस इंच का आया है। तो यहाँ पर ये आर्मोल चार्ट में साढ़े पैंतीस इंच का नाप देखना है। उसके सामने लिखा है front armhole round seven point seven five and one point. अब ये जो राउंड आया है इसको हमें नापना है। तो थियरी में आगे समझे, इसमें लिखा है शोल्डर सिलाई से अपर चेस्ट राउंड की सिलाई मार्क तक आर्मोल को गोलाई में मापना है। ये शोल्डर की सिलाई मार्क और ये अपर चेस्ट की सिलाई मार्क। तो हमें यहाँ से शुरू करते हुए ये गोलाई को नापना है। अब यहाँ पर हम जिस प्रकार से नाप रहे हैं उसी प्रकार से आपको नापना है और इसकी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना है। तो यहाँ पर seven point seven five and one point इस प्रकार से नाप आ गया है। तो ये फ्रंट आर्महोल राउंड चार्ट के अनुसार जो नाप आया है वो सही है। इसी प्रकार से ये कटिंग करने वाला आर्महोल को हमें नापना होता है, लेकिन ये नापने के बाद इसको हम कट नहीं कर सकते। इसके बाद अभी और भी स्टेप है, वो सब स्टेप फॉलो करने के बाद ही बैक पार्ट को कटिंग कब करना है वो हमें समझना है। फिलहाल यहाँ पर फ्रंट आर्महोल राउंड के लिए जो हमने ये नाप बनाया है उसी के अकॉर्डिंग पहले यहाँ पे मिलना ज़रूरी है। अब यहाँ पर देखें, मेजर टेप को ऐसे रख देना है और अपनी उंगलियों को ये मेजर टेप की ये जो ऊपर वाली धार है वहाँ पर रखते हुए इसको गोलाई में नापना है। जैसे यहाँ पर ढाई इंच तक सीधा है, फिर आपको तीन इंच, साढ़े तीन इंच, चार इंच, साढ़े चार, पाँच, साढ़े पाँच, छः, साढ़े छः, सात, साढ़े सात और इस प्रकार से आपको ये नापना है। जैसे अगर आप इस प्रकार से नीचे से नापते हैं, जैसे हम यहाँ पर नाप के बता रहे हैं, अगर इस प्रकार से नापते हैं तो यहाँ पर नाप गलत आ जाएगा। अपने मेजर टेप में यहाँ पर बीच में उंगलियाँ रखते हुए अगर आप नापते हैं तो भी यहाँ पर जो नाप आएगा वो भी गलत हो जाएगा। ये आर्महोल राउंड नापने के लिए आपको एक दूसरा कपड़ा लेना है और उसके ऊपर आपको इस प्रकार से गोलाई करते जाइए और ये जो भी गोलाई हो उसको यहाँ पर आप इसको नापते जाइए। अब इस प्रकार से आप नापने की प्रैक्टिस करेंगे। यहाँ पर 8.75 एंड 1 पॉइंट नाप आया है तो वो आपको लिख देना है। अब आप जितनी बार भी इसको नापेंगे तो उतना ही नाप आना चाहिए। उसी तरह से आपको इसका बार बार प्रैक्टिस करना है। अब जैसे यहाँ पर भी अगर हम नीचे से नापते हैं तो देखिए इसका नाप अलग हो जाएगा। जो 8.75 एंड 1 पॉइंट है वो नाप यहाँ पर जब आप मेजर टेप की धार पर उंगलियाँ रख के आप नापेंगे तभी इसका परफेक्ट नाप आपको पता चलेगा। इसलिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा इस प्रकार का गोलाई का शेप देते रहना है, अलग-अलग आप शेप देते रहिए, खुद से आपको ये सारी प्रैक्टिस करते रहना है। इस प्रकार से आप नापते रहिए, हर शेप को नापते रहिए, वहाँ पर उसका नाप लिख दीजिए और फिर बार-बार इसकी प्रैक्टिस करते रहिए, क्योंकि आर्महोल राउंड का सही कटिंग के लिए परफेक्ट तरीके से नापना ज़रूरी रहता है। अगर यहाँ पर आप इस प्रकार से इसको नापते हैं और आर्महोल राउंड चार्ट के अनुसार नाप नहीं मिलता है तो क्या करना है वो हम आगे प्रैक्टिकल समझते रहेंगे। लेकिन फिलहाल यहाँ पर ड्राफ्टिंग के अनुसार जो कोर्स बनाया है उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर ये नाप मिल रहा है। तो यहाँ तक के पॉइंट की जितनी प्रैक्टिस हमने की है उतनी ही प्रैक्टिस भी आपको साथ-साथ में करते रहना है। अब ड्राफ्टिंग में भी समझे, यहाँ पर शोल्डर की सिलाई से ये जो आर्महोल राउंड है इसको आपको इस प्रकार से नापना है।
तो जैसे यहाँ पर seven point seven five one point नाप आया है तो आपका नाप भी उतना ही आना ज़रूरी रहता है। कोई कोई नाप ऐसा आता है कि इसमें यहाँ पर आगे का आर्महोल का यह चार्ट के अनुसार नाप नहीं मिलता है, तो कई बार हमें आर्महोल लंबाई नीचे की तरफ जाना होता है। लेकिन नीचे की तरफ तभी जा सकते हैं जब यहाँ पर upper chest round, shoulder slope, armhole लंबाई, शोल्डर का नाप, सब कुछ नाप जो हमने पहले किया हुआ था वो सब सही है, तभी आर्महोल लंबाई को नीचे ले जाना पड़ता है। लेकिन इस प्रकार का जब भी नाप आएगा तब हम प्रैक्टिकल समझते रहेंगे। अब हम आगे का पॉइंट समझते हैं जो पंद्रह नंबर है। पीछे का आर्महोल राउंड के लिए शोल्डर मार्जिन की तरफ सिलाई मार्क और पीछे का आर्महोल से आर्महोल मार्क और नीचे की तरफ पीछे का शोल्डर का सीधा मार्क को मिलाते हुए आर्म कर्व स्केल से मार्क करें। ड्राफ्टिंग में समझे तो यहाँ लिखा है पंद्रह नंबर। अब पंद्रह नंबर में भी देखो, सबसे पहले हमने शोल्डर का जो सीधा मार्क किया था उसी के अंदर एक राउंड शेप दिया हुआ है। तो यहाँ पर भी हमारा जो शोल्डर का ये सीधा मार्क है उसके अंदर एक राउंड शेप देना है। अब वो राउंड शेप कैसे देना है उसके लिए यहाँ पे जो पॉइंट में समझाया है वैसे स्टेप बाय स्टेप हम समझते हैं। पीछे का शोल्डर राउंड के लिए शोल्डर मार्जिन की तरफ का सिलाई मार्क, तो ये है सिलाई मार्क। अब उसके बाद है और पीछे का आर्महोल से आर्महोल मार्क जो हमने यहाँ ऑलरेडी किया हुआ है, ये एक सिलाई मार्क है। अब हमें इसका जो कटिंग करने वाला नाप है उसको करना है। तो zero point two five and one point इसका हमें मार्जिन लेना है, उसका मार्क करना है। अब आगे समझे तो लिखा है और नीचे की तरफ पीछे का शोल्डर का सीधा मार्क, ये पीछे का शोल्डर का ये पहला वाला जो सीधा मार्क है उसकी बात हो रही है। ये सीधा मार्क को मिलाते हुए आर्म कर्व स्केल से मार्क करें, यानी एक, दो और ये तीन, ये तीनों पॉइंट को मिलाते हुए आर्म कर्व स्केल की गोलाई वाला शेप से हमें मार्क करना है। जैसे हमने आगे का पॉइंट समझाया, यहाँ पर जो हमने गोलाई किया ठीक उसी तरह पीछे का पार्ट में भी हमें एक गोलाई वाला शेप का मार्क करना है। तो एक, दो और ये तीन, ये तीनों पॉइंट को मिलाते हुए ये स्केल को आपको सेट करना है। अब यहाँ पर आपको एक मार्क कर देना है। इस तरह से पीछे का आर्महोल शेप में भी यहाँ पे गोलाई बन जाएगी। हम क्या करते हैं, पीछे का जो सीधा मार्क होता है उसी को हम फॉलो करते हैं, फिर हम स्लीव लगा देते हैं। तो कई बार यहाँ पीछे झोल आता है, क्योंकि पीछे का जो आर्महोल शेप होता है वो यहाँ पर गोलाई वाला होता है। तो ये गोलाई वाला शेप और ये पहले वाला जो सीधा शेप होता है, ये दोनों अगर जुड़ता है तो यहाँ पर एक क्रीज बनती है, यानी गोलाई वाला पार्ट स्लीव का जो रहता है वो उठता है। तो वो चीज़ कम हो जाए उसके लिए यहाँ पर आपको पीछे का शोल्डर में भी एक गोलाई वाला शेप से मार्क करना रहता है, ताकि स्लीव लगाते वक्त यहाँ पर ये जो पार्ट उठता है वो ठीक हो जाएगा। तो ड्राफ्टिंग में भी देखें, यहाँ पर ये तीनों मार्क को मिलाते हुए इस प्रकार से ये शेप किया हुआ है। ये जो शेप बना है वही कटिंग मार्क है। यहाँ पे लिखा है बैक आर्महोल कटिंग मार्क। अब हमें यहाँ पर नीचे का गोलाई करना है, तो उसके लिए थियरी में समझते हैं। अब इसमें लिखा है यह पीछे का आर्महोल राउंड का कटिंग मार्क बनता है, तो ये कटिंग मार्क यहाँ पे जो हमने लिखा है वो हो चुका है। अब आगे समझे, अपर चेस्ट की सिलाई मार्क से पीछे का शोल्डर का सीधा मार्क तक जितना अंतर आया है उतना माप पीछे का आर्महोल की लाइन पर मार्क करके आर्म कर्व स्केल से राउंड शेप का मार्क करें। यानी इसमें यह कहा गया ये अपर चेस्ट राउंड का सिलाई मार्क है और यहाँ पर ये शोल्डर कटिंग का ये सीधा मार्क है। अब यहाँ पर जितना अंतर आया है, जैसे यहाँ पर एक इंच अंतर आया है तो वही एक इंच को यहाँ पे करना है। फिर आपको आर्म कर्व स्केल की गोलाई वाला शेप से मार्क करना रहता है। लेकिन यहाँ पर एक और पॉइंट समझाया है, वो पॉइंट समझते हैं। कॉर्नर से 0.50 इंच से कम अंतर नहीं होना चाहिए, यानी यहाँ पर जो राउंड हुआ है वो हमें आधा इंच से कम नहीं होना चाहिए। तो उसको हम कपड़े पे ड्रॉ करके समझते हैं। सबसे पहले यहाँ पर अपर चेस्ट की सिलाई मार्क और ये शोल्डर कटिंग का यह जो सीधा मार्क है वहाँ तक जितना अंतर आया है, जो एक इंच आया है, उतना ही नाप आपको यहाँ पे कर देना है। अब यहाँ पर ये जो कॉर्नर है वही कॉर्नर से आधा इंच ऊपर की तरफ एक मार्क कर देना है। अब यहाँ पर एक, दो और ये तीन, ये तीन पॉइंट को मिलाते हुए हमें आर्म कर्व स्केल की गोलाई वाला शेप से मार्क करना है। तो देखिए यहाँ पर जैसे आगे का आर्महोल का ये जो कटिंग मार्क बन चुका है वैसे ही पीछे का आर्महोल का ये कटिंग मार्क बनता है। अब हम आगे का पॉइंट को नेक्स्ट लेक्चर में समझेंगे। जो पॉइंट है 16 नंबर का, शुरुआत से लेकर एक साथ 15 नंबर तक का पॉइंट को आपको उसका प्रैक्टिस करते रहना है। मिनिमम 3 बार तो प्रैक्टिस होनी ही चाहिए। जितना आप ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आपको समझ में आते रहेंगे। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में एक नए पॉइंट के साथ। धन्यवाद।